आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। अपने बाप की औलाद है तो अलीगढ़ पर बुलडोजर चला के दिखा, यति नरसिंहानंद ने सीएम को खुले आम दी धमकी। जी हाँ, उत्तर प्रदेश के जिले गाजियाबाद का डासना देवी मंदिर के यति नरसिंहानंद सरस्वती का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी VIRAL हो रहा है, जिसमें यति नरसिंहानंद सरस्वती ने सीएम योगी आदित्यनाथ को खुले में चेतावनी दी है। जी हाँ, यति नरसिंहानंद ने सीएम योगी के खिलाफ विवादित बयान दिया है। यति ने बोला कि योगी जी कहाँ कहना चाहता हूँ कि आपकी पुलिस ने मेरी बहुत बेइज्जती की है, मुझे या तो जान से मार दे या जेल भेज दे। अपने बाप की औलाद है तो अलीगढ़ पर बुलडोजर चला के दिखा। मेरे साथ जो करना है कर ले, मारना है तो मार ले, लेकिन पुलिस ने जो आज मेरी बेइज्जती की है उसे मैं जिंदगी भर भूल नहीं पाऊंगा। ये विवादित बयान सोशल मीडिया पर VIRAL हो रहा है। जाने क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट। जी हाँ, हिंदू रक्षा दल के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी उर्फ पिंकी तोमर पर गाजियाबाद पुलिस ने गुंडा एक्ट के तहत कार्रवाई की। इसके विरोध में बड़ी संख्या में लोग डीएम दफ्तर के बाहर धरना देते पहुंचे। दर प्रदर्शन करने पहुंचे लोगों और पुलिस के बीच झड़प हुई और धक्का मुक्की में यति नरसिंहानंद गिर पड़े। बाद में पुलिस उन्हें वहां से लेकर चली गई। उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर नकली धाराएं लग सकती है, जेल में डाला जा सकता है, डाल दो, मैं भी परशुराम का बेटा हूँ, इसे भूलूंगा नहीं। मेरी ये गलती है कि मैं अपने बच्चों के लिए लड़ रहा हूँ और तुम राजा बनकर बैठ रहे हो। हमारे खून पसीने और हमारे बच्चों की मेहनत पर लगा दो जितने मुकदमे लगाने हैं, मुझे या तो जेल में डाल दो या फिर मार दो। उन्हें कहा कि ये नकली बुलडोजर का असलियत जल्दी ही पूरी दुनिया देखेगी। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। उद्योगपति मुकेश अंबानी पहुंचे बद्रीनाथ धाम, विशेष पूजा अर्चना में हुए शामिल। जी हाँ, उद्योगपति मुकेश अंबानी का स्वागत करने करते हुए बीकेटीसी उपाध्यक्ष किशोर पवार ने देश के सबसे प्रतिनिधित्व उद्योगपति मुकेश अंबानी गुरुवार को यानी कि आज उत्तराखंड के बद्रीनाथ धाम पहुंचे। बीकेटीसी के उपाध्यक्ष ने किया स्वागत। जी हाँ, रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी अपने चार्टर्ड हेलीकॉप्टर से सिविल हेलीपैड उत्तराखंड के बद्रीनाथ धाम पहुंचे। वहां उनका स्वागत श्री बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति यानी बीकेटीसी के उपाध्यक्ष किशोर पवार ने किया। उन्होंने अंबानी के गले में फूलों की माला पहनाई और स्वागत किया। इस दौरान वहां सुरक्षा के लिए भी इंतजाम, इंतजाम किए गए। पिछले साल तेरह को बद्रीनाथ धाम आए थे मुकेश अंबानी। जी हाँ, मुकेश अंबानी ने यहां बाबा बद्रीनाथ धाम में विशेष पूजा अर्चना में हिस्सा लिया और विधिवत तरीके से पूजा की और बाबा का आशीर्वाद लिया। बता दें कि मुकेश अंबानी हर साल बद्रीनाथ धाम आते हैं और यहाँ होने वाली विशेष पूजा में हिस्सा लेते हैं। पिछली बार वही तेरह अक्टूबर को यहाँ आए थे। हर साल की तरह वो इस बार भी गुरुवार को बद्रीनाथ पहुंचे और पूजा में हिस्सा लिया। बढ़ते अगली खबर की तरफ। इटली के बाद फ्रांस पहुंचे राजनाथ सिंह, पेरिस के पास जेट इंजन विनिर्माण इकाई का किया दौरा। जी हाँ, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इन दिनों विशेष दौरे पर है। इटली का यात्रा पूरी करने के बाद बुधवार को वो फ्रांस पहुंचे। यहां उन्होंने पेरिस के पास फ्रांसीसी कंपनी सफरान की जेट इंजन विनिर्माण इकाई का दौरा किया और एयरो इंजन प्रौद्योगिकी ने नवीनतम विकास को बारीकी से समझा। राजनाथ सिंह का ये दौरा महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि सफरान बड़ी साझेदारी के तहत भारत में लड़ाकू विमान के इंजन का सह निर्माण करने पर विचार कर रही है। इसके अलावा राजनाथ ने पेरिस में शीर्ष फ्रांसीसी रक्षा कंपनियों से सीईओ के साथ भी बातचीत की और उन्होंने भारत में रक्षा हार्डवेयर से विकास की सह उत्पादक के फायदों को बताया। उन्होंने कहा कि भारत में रक्षा हार्डवेयर के निर्माण के बाद इसे अन्य देश में निर्यात किया जा सकता है। दिल्ली में रक्षा मंत्रालय में एक बयान में कहा गया कि राजनाथ सिंह ने पेरिस के पास गेनेविलियर्स में सफरान इंजन डिवीजन के अनुसंधान एवं विकास सेंटर का दौरा किया और एयरो इंजन प्रौद्योगिकी में नवीनतम विकास को देखा। बयान में कहा गया है कि सफरान के वैश्विक सीईओ ऑलिवियर एंड्रीज ने रक्षा मंत्री का इकाई स्वागत किया और अपनी टीम के साथ उन्हें विस्तृत जानकारी दी। मंत्रालय ने बयान में कहा कि सफरान ने संयुक्त परियोजनाओं और भारतीय कंपनियों के साथ-साथ काम करने और भारत के रक्षा विनिर्माण विकास का हिस्सा बनने के रुचि व्यक्त की है। रक्षा मंत्रालय ने बताया कि सिंह ने शीर्ष फ्रांसीसी रक्षा कंपनियों के सीईओ से भी मुलाकात की और भारत के साथ सहयोग की योजनाओं पर चर्चा की। बैठक में डसॉल्ट एविएशन के CEO Eric Trappier, Naval Group CEO Pierre Eric Pommellet, Airbus के सीईओ गिलाउम फाउरी और सफरान के एंड्रीज मौजूद थे। राजनाथ सिंह ने अन्य देशों को निर्यात की संभावनाएं सहित भारत में रक्षा उत्पादक के फायदों का भी प्रकाश डाला है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ ये निरशन सारिक साथ नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।